दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम RRC group D exam के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का वीडियो 22 अगस्त को जो आपका एग्जाम हुआ है उस पर आधारित है। आज के इस वीडियो में हम GK, GS, current affairs, reasoning के क्वेश्चंस को देखेंगे। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और जो क्वेश्चन छूट जाते हैं, अगर कुछ क्वेश्चन आपको याद हैं तो उसको comment बॉक्स में आप मेंशन करना मत भूलिएगा। चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन आज का मैंने लिया है, त्रिपिटक किस धर्म का ग्रंथ है? तो त्रिपिटक जो है बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर 2 की अगर बात करें तो भारत में जीएसटी की शुरुआत कब हुई थी? भारत में जीएसटी की शुरुआत 1 जुलाई 2017 को हुई थी। देखिए, इसके आधार पर क्वेश्चन और भी बन सकते हैं, ठीक है। बौद्ध धर्म के ऊपर क्वेश्चन आया है तो बौद्ध धर्म के ऊपर क्वेश्चन और भी आ सकते हैं, उसको आपको देखना चाहिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर अगर हम चलें, क्वेश्चन नंबर 3 की अगर बात करें तो 2022 में विज्ञान के क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार किसे दिया गया? तो संजय राजा राम को, ठीक है, श्री संजय राजा राम को 2022 में विज्ञान के क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया था। ध्यान रखिएगा, मृत्योपरांत इन्हें जो है ये पुरस्कार मिला है और ये विदेशी हैं, इंडियन नहीं हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो पंचायती राज में कितने विषय होते हैं? पंचायती राज में टोटल 29 विषय होते हैं, ठीक है, 29 सब्जेक्ट होते हैं। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो राज्य सरकार का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? ठीक है, लॉ के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में राज्य सरकार का सबसे बड़ा अधिकारी कौन सा होता है? तो सबसे बड़ा अधिकारी होता है महाधिवक्ता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 आपसे पूछा गया था कि छोटा नागपुर का पठार किस राज्य में है? छोटा नागपुर का पठार किस राज्य में है? तो ये पड़ता है झारखंड में। इसका सही उत्तर क्या है? झारखंड। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बैठक मीन्स आईओसी की अगली बैठक कहां और कब होगी? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की अगली बैठक जो है 2023 मुंबई में होगी। मतलब अपना देश भारत इसकी क्या करेगा? मेजबानी करेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ईस्ट के द्वारा क्या बनाया जाता है? तो ईस्ट के द्वारा अल्कोहल का निर्माण किया जाता है, यही इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न की अगर बात करें कि आमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आपसे पूछा गया था कि आमाशय में मतलब हमारे पेट में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड पाया जाता है, जो कीटाणुओं को नष्ट करने का काम करता है। भोजन को पचाने के साथ साथ क्या करता है? ये कीटाणुओं को नष्ट करने का भी काम करता है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, भारत का पहला ग्राफिक नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ग्राफिक नवाचार केंद्र जो है ये केरला में स्थापित किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें क्वेश्चन नंबर 11 की, तो 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? NK Singh हैं। अगला क्वेश्चन, सिंधु दर्शन उत्सव कहाँ मनाया जाता है? सिंधु दर्शन उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है लेह में। लेह से 8 किलोमीटर दूर एक जगह है से मनला, ठीक है, वहीं पर ये उत्सव सिंधु नदी के किनारे ये उत्सव मनाया जाता है। तो इसका सही उत्तर होगा से मनला लेह। क्वेश्चन नंबर 13, पराक्रम दिवस किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? पराक्रम दिवस नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, भू आकृति के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो भू आकृति के अध्ययन को जियोमॉर्फोलॉजी कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो पंचायती राज व्यवस्था किस भाग में स्थित है? पंचायती राज व्यवस्था भाग 9 सेक्शन 9 में इसका उल्लेख मिलता है। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो बालाघाट कहाँ पर स्थित है? बालाघाट मध्य प्रदेश में स्थित है। इसका सही उत्तर क्या है? मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन साइंस से है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का नापने का मात्रक आपसे पूछा गया था। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड की तीव्रता को, इंटेंसिटी को नापने का मेजरमेंट का मात्रक क्या होता है, यूनिट क्या होता है, आपसे पूछा गया था। तो इसको नापने का जो मात्रक होता है वो है टेस्ला। इसको हम टी से डिनोट करते हैं। साइंस के क्षेत्र में क्वेश्चन और आपसे दोबारा पूछा गया है, ओम का सूत्र। तो ओम का सूत्र क्या होता है? V equal to IR। मैंने उसका उल्लेख यहाँ नहीं किया है, लेकिन जान लीजिए को ओम का सूत्र भी पूछा गया था, पर इसके पिछले एग्जाम में भी पूछा गया था, दोबारा फिर पूछा गया है। ओम के सूत्र के ऊपर सवाल भी आया था। ठीक है, तो ओम के नियम को थोड़ा सा आप लोग ध्यान से देख लीजिए, रिपीट हो रहा मतलब इलेक्ट्रिसिटी जो चैप्टर है उसको अच्छे से थोड़ा पढ़ लीजिए, रेजिस्टेंस के ऊपर, ठीक है, घरेलू जो विद्युत कनेक्शन होता है उसके ऊपर, ठीक है, यूनिट के ऊपर क्वेश्चन आएगा जरूर, इसको पढ़ लीजिए अच्छे से। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो मौलिक कर्तव्य किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? मतलब मौलिक कर्तव्य जो हमारे हैं इसको किस समिति ने सिफारिश की थी, किसने इसको सिफारिश किया है, किस समिति की सिफारिश पर यह लागू किया गया था? तो ये स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को अप्लाई किया गया था, लागू किया गया था। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो बच्चों के लिए कितना बजट पेश किया गया है। अच्छा, यहाँ चीज और क्लियर कर दूं, पहली बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने बच्चों के लिए जितनी भी स्कीमें हैं उन सबको बजट से अलग कर दिया है और उनके लिए सबके लिए क्या किया, अलग से बजट पेश किया गया है। तो बच्चों के लिए इस बार जो है 57,803 करोड़ का बजट पेश किया गया है, जो बाकी बजट का क्या है, 20% है। ये 20% हिस्सा जो है अलग निकाल करके बच्चों के लिए रखा गया है, ठीक है, इसका किसी और मद में यूज नहीं किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 किसने जीता? current affairs का क्वेश्चन है, तो किसने जीता? भारत ने जीता, हमारे देश ने जीता है। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें, भारत में पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कब स्थापित किया गया था? ठीक है, तो 1975 इसका सही आंसर है। 1975 में पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक स्थापित किया गया था। चलिए यहाँ पे ऊपर अभी क्वेश्चन हमने चर्चा किया था, ओम के नियम का सूत्र क्या है। ठीक है, तो ओम के नियम का सूत्र क्या है, V equal to IR। यहाँ पे V क्या है, वोल्टेज है, I क्या है, करंट है, R क्या है, रेजिस्टेंस है, इसको जान लीजिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मनरेगा की शुरुआत कब की गई थी? ठीक है, मनरेगा की शुरुआत 2006 में की गई थी, ग्रामीण क्षेत्र में रोजगारी देने के लिए, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को जो है रोजगार देने के लिए ये योजना की शुरुआत की गई थी। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2006 में हुई थी। अगला क्वेश्चन, केंद्र राज्य संबंध का संबंध किस आयोग से है? ठीक है, केंद्र और राज्य का जो संबंध होता है ये कौन सा आयोग इसको डिफाइन करता है? तो इसको जो है सरकारिया आयोग 1983 में बना है। ठीक है, उसने जो है इसको डिफाइन किया है केंद्र और राज्य का संबंध कैसा संबंध होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो न्यूलैंड के अष्टक का पहला तत्व क्या है? न्यूलैंड के अष्टक के ऊपर क्वेश्चन इसके पहले भी आ चुका है, दोबारा रिपीट किया गया है। न्यूलैंड के अष्टक का पहला तत्व क्या है? हाइड्रोजन है। अंतिम तत्व की अगर बात करें तो क्या है? थोरियम है। ठीक है, लास्ट जो इसका तत्व है, एलिमेंट है, वो थोरियम है। पहला क्या है? हाइड्रोजन है। न्यूलैंड के अष्टक में कितने तत्व टोटल हैं ये भी पूछा आपको जा सकता है। न्यूलैंड का अष्टक नियम क्या है ये भी पूछा जा सकता है। तो इस तरह से आज मैंने 25 क्वेश्चन आपको मैंने कराया। अगर कुछ और क्वेश्चन आपको याद है तो उसको कमेंट बॉक्स में आप राइट कर सकते हैं। Thank you.